My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, प्यारे भाई और बहनों, प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से Doctor S. Chandra Online Classes for Education में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मेरे प्रिय विद्यार्थियों और प्यारे भाई और बहनों, आज की क्लास में इस वीडियो के अंतर्गत हम सभी लोग एक नए यूनिट को स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is the Education in Buddhistic Era और Education in Buddhistic Period, अर्थात बौद्ध काल में या बौद्ध युग में शिक्षा कैसी थी, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत चर्चा स्टार्ट चर्चा करेंगे। और आज की क्लास से हम सभी लोग एक नए चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। उस चैप्टर का नाम है बौद्ध काल में शिक्षा। और सबसे पहले इस चैप्टर में हम सभी लोग यह देखेंगे कि आखिर बौद्ध काल के पूर्व में जो वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली थी या वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली चल रही थी, तो नई शिक्षा प्रणाली की या बौद्ध धर्म की या बौद्ध धर्म की शिक्षा या बौद्ध शिक्षा की आवश्यकता क्यों अनुभूत हुई, ऐसा क्या हुआ कि जनमानस को या जनसाधारण को या लगने लगा कि एक नए प्रकार की या एक नए धार नए धर्म की शिक्षा, एक नए प्रकार की शिक्षा होनी चाहिए, और क्यों जो है लोगों का वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली से या वैदिक शिक्षा प्रणाली से मोह भंग हुआ, जनसाधारण क्यों जो है एक नई शिक्षा प्रणाली की अनुभूत करने लगी, इसके बारे में हम सभी लोग आज इस क्लास में चर्चा करेंगे। और ये जो Buddhistic Era है, Buddhistic Era का Education, Buddhistic Period का Education है, इसके संबंध में पहला वीडियो है। और इसके बाद हम सभी लोग आगे का कार्य, आगे के चैप्टर्स को, आगे के यूनिट्स को, आगे के टॉपिक्स को पढ़ेंगे, अध्ययन करेंगे। प्रिय विद्यार्थियों, जब हम लोगों ने वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली का अध्ययन किया था तो उस समय जब हम लोग प्राचीन काल के शिक्षा के कालखंड के बारे में चर्चा कर रहे थे तो उस समय हम लोगों ने चर्चा किया था कि 600 बीसी या 600 ईसा पूर्व के पहले का जो समय है उसको हम सभी लोग वैदिक काल या वैदिक कालीन शिक्षा या वैदिक काल के नाम से जानते हैं। तो कहने का अभिप्राय है कि 600 ईसा पूर्व का जो उससे पहले का जो समय है, बिफोर 600 बीसी का जो समय है, इस समय जो है वैदिक कालीन शिक्षा और इसके उपरांत उत्तर वैदिक काल में धीरे-धीरे एक नई प्रकार की शिक्षा प्रणाली की अनुभूति की जाने लगी, एक नई शिक्षा प्रणाली की अनुभूति की जाने लगी। वो कब? धीरे धीरे जैसे जैसे उत्तर वैदिक काल खत्म होने लगा, अर्थात उत्तर वैदिक काल की बात करें तो उत्तर वैदिक काल में यह अनुभूत की जाने लगी कि एक नई प्रणाली, एक नए प्रकार की शिक्षा प्रणाली होनी चाहिए। तो प्रिय विद्यार्थियों, उत्तर वैदिक काल में धीरे-धीरे यज्ञ हवन आदि पर अधिक बल दिया जाने लगा था। ध्यान दीजिए कि जो उत्तर वैदिक काल था, अर्थात वैदिक काल का जो पोस्ट पीरियड या अंतिम समय था, उस समय जो है शिक्षा प्रणाली में यज्ञों का, हवनों का या फिर कर्म कांडों का, इन सब चीजों पे या धार्मिक शिक्षा पर बहुत ही अधिक बल दिया गया था। जब हम लोगों ने डिमेरिट्स के बारे में पढ़ा था, demerits of Vedic era education, demerits of Vedic period education पढ़ा था, तो उस समय हम लोगों ने बड़े डिटेल में इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा था। और वही जो डिमेरिट्स थी, जो कमियां थी वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में, मुख्य रूप से उन कमियों को दूर करने का प्रयास नई शिक्षा प्रणाली में, बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में किया गया था कि जो वैदिक कालीन प्रणाली में शिक्षा में कमियां हैं, जो उसकी प्रमुख कमियां हैं, मेजर डिमेरिट्स थी, उन कमियों को कैसे दूर किया जा सके और इन्हीं को दूर करने के लिए एक नई शिक्षा प्रणाली की अनुभूति की गई थी। प्रिय विद्यार्थियों, उत्तर वैदिक काल में यह महसूस किया गया कि यज्ञ, हवन आदि धार्मिक संस्कारों को ठीक प्रकार से संपन्न कराने के लिए इनकी विस्तृत विधि को शिक्षा में महत्वपूर्ण स्थान दिया जाना चाहिए। ध्यान दीजिए कि जब जैसे जैसे वैदिक काल आगे बढ़ा तो उत्तर वैदिक काल में शिक्षा प्रणाली में यह फील हुआ, यह महसूस किया गया कि यज्ञ के कार्य या हवन या आज जो भी धार्मिक संस्कार होते हैं, इन धार्मिक संस्कारों को ठीक प्रकार से कैसे संपन्न कराया जा सके। तो यज्ञ, हवन और अनेक धार्मिक संस्कारों को ठीक प्रकार से संपन्न कराने के लिए इनकी जो मेथड्स हैं, इन यज्ञ या हवन या अन्य धार्मिक संस्कारों को कराने की जो विधियां थीं, उन उन विधियों का विस्तृत रूप से अध्ययन करना ही शिक्षा का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य माना जाने लगा। तो इस तरह से उत्तर वैदिक काल में यह महसूस किया गया कि यज्ञ, हवन आदि धार्मिक संस्कारों को ठीक प्रकार से संपन्न कराने के लिए इनके विस्तृत विधि को शिक्षा में महत्वपूर्ण स्थान दिया जाना चाहिए। तो कहने का अभिप्राय यह है कि आवश्यकता से अधिक जो है धार्मिक शिक्षा पर या यज्ञ, हवन या फिर अन्य जो धार्मिक संस्कार होते थे, उन धार्मिक संस्कारों को कराने की विधि का अध्ययन अध्यापन कराना ही शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य माना जाने लगा। और कहने का अभिप्राय है कि आवश्यकता से अधिक उस पर बल दिया जाने लगा और इसका जो रिजल्ट हुआ, इसका जो परिणाम हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। परिणाम स्वरूप समाज में पुरोहितवाद का उदय हुआ। पूरी की पूरी शिक्षा व्यवस्था में पुरोहितवाद के हत्थे चढ़ गई, पुरोहितवाद का उदय हो गया। और जो शिक्षा व्यवस्था थी, जो वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था थी, उस वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था पर इन्हीं पुरोहितों का या फिर ब्राह्मणों का एकाधिकार हो गया। ध्यान दीजिए, पूरी की पूरी शिक्षा व्यवस्था पर ब्राह्मणों का एकाधिकार हो गया और शिक्षा व्यवस्था में पुरोहितवाद का उदय हुआ। धार्मिक जो कर्मकांड हुआ करते थे, जो यज्ञ हवन या अन्य धार्मिक संस्कार हुआ करते थे, उन धार्मिक संस्कारों को कैसे या उन धार्मिक संस्कारों को संपन्न कराने की विधियों के बारे में शिक्षा देना ही वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली का एक प्रमुख उद्देश्य माना जाने लगा। उसी पर आवश्यकता से अधिक बल दिया गया। शिक्षा को कर्मकांड से जोड़ दिया गया, जिससे समस्त शिक्षा प्रणाली कर्मकांडों, समस्त शिक्षा प्रणाली में कर्मकांडों की प्रबलता हो गई। ध्यान दीजिए कि पूरी की पूरी जो वैदिक कालीन शिक्षा थी या पूरी की पूरी जो वैदिक वैदिक कालीन शिक्षा या वैदिक पीरियड एजुकेशन था, वो वैदिक पीरियड के एजुकेशन के या वैदिक कालीन शिक्षा को धार्मिक कर्म कांडों से जोड़ दिया गया था। उसका परिणाम क्या हुआ कि पूरी की पूरी यह समस्त शिक्षा प्रणाली में कर्म कांडों की बहुलता हो गई, कर्म कांडों का डोमिनेंस हो गया, कर्म कांडों की प्रबलता होती चली गई। जब कर्मकांडों की प्रबलता हो गई, पूरी की पूरी शिक्षा व्यवस्था पर ब्राह्मणों का एकाधिकार हो गया, आवश्यकता से अधिक धार्मिक संस्कारों, यज्ञों, हवनों आदि पर बल दिया जाने लगा, तो यह भी एक अपने आप में बहुत बड़ी कमी थी और इस कमी की वजह से भी एक नए <clears throat> नई शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता की अनुभूत जनमानस को हुई। और इसी के साथ साथ जो अन्य कमियां थी, वो अन्य कमियां भी कारण बनी नई शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता की या नई शिक्षा प्रणाली की अनुभूति की। उन कमियों में जो सबसे बड़ी कमी थी that was शूद्रों तथा नारी जाति की शिक्षा की उपेक्षा करना। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा आप सभी लोगों को विदित होगा कि वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में सिर्फ जो वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली थी वो वर्णों पर आधारित थी और उन वर्णों में ब्राह्मण, क्षत्रिय और जो वैश्य, इन तीनों वर्णों के बालकों को शिक्षा दी जाती थी। इन तीनों वर्णों के बालकों का या इन तीनों वर्णों के लोगों का उपनयन संस्कार होता था। इसके अलावा जो शूद्र हुआ करते थे, शूद्रों का उपनयन संस्कार नहीं होता था। तो कहने का अभिप्राय यह है कि पूरी के पूरी एक वर्ण को, समाज के एक अंग को जो है शिक्षा से वंचित रखा गया, उनकी शिक्षा का की उपेक्षा की गई। और दूसरी बात, जब हम लोगों ने वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में चर्चा किया था तो उसमें देखा था कि वीमेन्स एजुकेशन या नारी जात की शिक्षा या नारी शिक्षा, स्त्रियों की शिक्षा पर भी बहुत अधिक बल नहीं दिया गया था। प्रारंभिक वैदिक काल में स्त्रियों की जो शिक्षा थी या स्त्रियों का जो सम्मान था वो सम्मानित था। स्त्री को अर्धांगिनी कहा जाता था और बिना स्त्री के कोई भी यज्ञ या हवन का कार्य या कोई भी धार्मिक संस्कार पूर्ण नहीं माना जाता था। परंतु जब जैसे जैसे वैदिक काल आगे बढ़ा और उत्तर वैदिक काल में हम लोगों ने देखा कि 200 ईसा पूर्व के आसपास जो बालिकाओं की विवाह की उम्र थी उस विवाह की उम्र को घटा दिया गया और बालिकाओं के लिए जो शिक्षा के द्वार थे वे लगभग लगभग उच्च शिक्षा के द्वार स्पेशली बंद थे। जब तक बालिकाओं की मैरिज नहीं होती थी, शादी विवाह नहीं होता था, तब तक तो शिक्षा <clears throat> प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करती थी घर पे, परिवार में माता पिता या कुल पुरोहित के द्वारा। लेकिन जैसे उनकी विवाह हो जाती थी, शादी हो जाती थी, तो उनकी शिक्षा बंद हो जाती थी और विवाह की आयु को 200 ईसा पूर्व के आसपास जो है बहुत कम कर दिया गया, घटा दिया गया। परिणाम स्वरूप जो <clears throat> बालिकाएं थीं वे शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकी। तो कहने का अभिप्राय है कि वैदिक काल में शूद्रों तथा नारी जात की शिक्षा की उपेक्षा की गई, इसके कारण भी एक नए प्रकार की शिक्षा प्रणाली की अनुभूत हुई। और इस, इसी तरह से यदि हम लोग बात करें तो कालांतर में वैदिक धर्म की शुद्ध भावना का लोप होता गया। प्रिय विद्यार्थियों, यदि हम लोग वैदिक धर्म की बात करें तो वैदिक धर्म में या वैदिक कालीन शिक्षा या वैदिक धर्म में जो उसकी शुद्ध भावना थी, जो उसकी प्योर फीलिंग थी, उस प्योर फीलिंग का लोप होता गया और धार्मिक शिक्षा का या कर्म कांडों की बहुलता हो गई। वैदिक वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली पे को जो है ब्राह्मणी शिक्षा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस, इस शिक्षा प्रणाली में ब्राह्मणों की बहुलता थी और इस शिक्षा प्रणाली में कर्म कांडों की बहुलता आवश्यकता से अधिक दी गई। समाज के एक पूरे के पूरे अंग को, पूरे के पूरे एक वर्ण को, जो चार वर्ण थे उसमें से एक वर्ण को ही शिक्षा से वंचित कर दिया गया। नारी जात की शिक्षा की भी उपेक्षा की गई। ये कुछ कारण है जिनके कारण जो है समाज में धीरे-धीरे अनैतिकता का बोलबाला होता गया। तो जब समाज में अनैतिकता का बोलबाला होता गया और समाज में या वैदिक काल में जो वैदिक धर्म की शुद्ध भावना थी, उस शुद्ध भावना का जब लोप होता गया तो उससे क्या हुआ कि जन साधारण परेशान हो गया। और जब जन साधारण परेशान हो गया, आम जनमानस परेशान हो गया, तो आम जनमानस को, जन साधारण को यह महसूस हुआ कि नहीं, ये वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली जो है हमारे लिए नहीं है, क्योंकि उसमें जनसाधारण की शिक्षा की भी उपेक्षा की गई थी। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन या अनुदेशन का जो माध्यम था वो भी आम जनमानस की लैंग्वेज या आम जनमानस की भाषा न होकर के संस्कृत भाषा थी, और संस्कृत बहुत लोग नहीं जानते थे या जनसाधारण नहीं जानता था। तो इस तरह से देखा जाए तो ढेर सारे कारण थे, अनेक कारण थे, वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली की अनेक कमियां थी। उन सभी कमियों के कारण ही एक नए प्रकार की एक या एक नई शिक्षा व्यवस्था की अनुभूत होती है। तो प्रिय विद्यार्थियों, उपर्युक्त परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप नई शिक्षा प्रणाली, जिसको हम लोग बौद्ध धर्म की शिक्षा या बौद्ध शिक्षा या बौद्ध धर्म की शिक्षा कहते हैं, तो इस बौद्ध धर्म की शिक्षा या Buddhistic Education की आवश्यकता की अनुभूत हुई और उसकी उसी का परिणाम हुआ कि समाज में बौद्ध धर्म का उदय होता है। तो प्यारे भाई और बहनों, प्रिय विद्यार्थियों, प्रिय साथियों, इस तरह से हम लोगों ने देखा कि वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली की जो प्रमुख कमियां थी, उन्हीं कमियों को दूर करने का प्रयास जो है आने वाली शिक्षा प्रणाली में बौद्ध धर्म में किया गया, बौद्ध धर्म की शिक्षा में किया गया। और जो ढेर सारी कमियां थी, जैसे समाज के एक अंग को या वर्ण को जिसको हम लोग शूद्र कहते हैं उसको शिक्षा के अवसर न देना, पूरी शिक्षा से पूरी तरह से वंचित कर देना, शिक्षा प्रणाली में धार्मिक कर्मकांडों की बहुलता होना, नारी शिक्षा या जनमानस की शिक्षा पर ध्यान न देना, एक कई कारण थे। इन्हीं सभी कारणों की वजह से या इन्हीं परिस्थितियों में एक नए शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता की अनुभूत होती है। तो प्यारे भाई और बहनों, प्रिय विद्यार्थियों, प्रिय साथियों, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon all. आप सभी प्यारे भाई और बहनों में से, प्रिय विद्यार्थियों, प्रिय साथियों में से जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप अपने कोर्स से रिलेटेड सभी वीडियोज को आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के देख पाएँ। और साथ साथ आप इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्किल में, दोस्तों में शेयर करिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें, उनका भी अध्ययन कार्य सुचारू रूप से आगे बढ़ सके। और साथ ही साथ आप इस वीडियो पे कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स के द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हम तक पहुंचा सकते हैं। हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, तो आपके समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी आपके वैल्यूएबल सजेशंस आएंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। तो please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon all. जहां सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में एक बेल का आइकन है, घंटी का आकार है, तो लाल है, रेड है, तो उसको प्रेस करिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उन ऑप्शंस, उन विकल्पों में से आप ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। ऐसा करने से यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए वीडियोस आएंगे उसकी सूचना, उसकी नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो प्यारे भाई और बहनों, प्रिय विद्यार्थियों, प्रिय साथियों, thanks for watching, thanks to all of you. जल्दी हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली के आगे हम लोग अब स्टार्ट करेंगे कि बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली का अर्थ क्या था, उसके उद्देश्य क्या थे और इससे रिलेटेड जो कुछ भी बातें हैं हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।